हेलो फ्रेंज वेलकम बाक्टो मैं चैनल स्टड़ी जुन दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट से इनको इस टाइपी क्वाई थी कि वह अपना इगनुमें नेम अपना एड्रेस अपना मेल आईडी या फिर अपना फोन नंबर कैसे चेंज कराएं सो दोस्तों आज की सी वीडियो में हम इसी वारे में बात करने वाले हैं सो वीडियो को एंट तक देखिएगा और आई होप आपके सारी डाउट्स क्लियर हो जाएं सो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से एक छोटी सी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आईगन को प्रेस कर लीजिए ताकि एगनी की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन जारे किया जाए तो उसकी अपडेट्स आपको मिल सकें सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं दोस्तों आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके मन में यह डाउट है कि किया हमारा ऑ्लाइन नेम एड्रेस इमेल आइडि या फिर उनका फोन नंबर चेंज हो सकता है या नहीं हो सकता है तो और हो सकता है तो आपको बदादो इसका आंशर है यह ओलन को बदा देते हूं कि आप किस構शी से करवा सकते हैं सो गैज हमारे पास दो तरीकी है जिसको आप फॉलो करके आप असानी से अपना नेम, अपना एड्रेस, अपना फोन नमबर, अपना मोबाइल नमबर या फिर अपना मेल आईडी चेंज खरवा सकते हैं दोस्तों आपका पहला तरीका है, आप इगनु को सिंपली मेल कर सकते हैं, मेल किस तरीके से करना है, मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, सबसे पहले आपको अपने फोन में या फिल लाप्टॉप में गूगल ओपन करना है, उपन करने के बाद आपको टाइप करना है यहां पर आपको ओपन कर लेना होगा, दोस्तों यहां पर आप अपने प्रॉब्लम्स लिख सकते हैं, अगर आपके प्रॉब्लम्स यह है कि आपको अपने नाम चेंज कराना है, तो आप अपने नाम चेंज कराने के लिए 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 लिख सकते हैं, अगर आपको अपने यहां पर बोलना चाहूँगी कि आप अगर एक बार मेल कर रहे हैं और रिस्पांस नहीं आरहा है तो कम से कम दिन में आप दो से तीन बार इनको मेल कीजिए सो दोस्तों मैं आपको प्रेफर करना चाहूंगी कि आप जो दूसरा वाला मैथड है उसको फॉलो करें सो चलिए देखते हैं दूसरा मैथड क्या है दोस्तों सेकेंड मैथड आपका यह है कि आपको अपने दिलिजन सेंटर में जाना होगा और वहाँ पर आपको इस तरीके का एक फॉर्म मिलेगा जैसे आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं यहाँ पर आप देख लिजे कि आपको चेंज क्या करना है आपको अपना नाम चेंज करना है या फिर आपको अपना फादर स्नेम चेंज करना है या फिर एड्रेस चेंज करना है या फिर स्टड़ी सेंटर चेंज करना है या फिर आपको अपना मोबाइल नमबर चेंज करना है या फिर आपको इमेल इडी चेंज करना है या फिर आपको अपना डेट ऑफ बर्ट चेंज करना है दोस्तों सब के लिए एक कॉमन सा फोर्म है यहां पर आप अच्छे से देख लीजिए, आपको चेंज क्या करना है, तकि आपको समाझ आ सके, दोस्तों सबसे पहले आपको अपना इंडॉल्मेंट नमबर पुट करना है, आप कौन से चेंज करने वाले हैं, उसको यहां पर कॉलम जो है, आपको वहां पर टिक करना होगा जैसे यहां पर आपको अपना नेम चेंज करना है, तो आप नेम वाले को टिक करेंगे, अगर आपको अपना एड्रेस चेंज करना है, तो आप अपना एड्रेस वाले को टिक करेंगे, यहां पर स्टड़ी सेंटर चेंज करना है, तो आप पूराना वाले स्टड़ी सेंटर कोड़ इब दे आप देख यहां पर कुराना वाला लिख़ लीजिए इस वे बढ़े से चेंज्ड और आप आप अपना रिजन दोस्तों यहां पर सबसार है आपका मॉबाईल नंबर आपको मॉबाईल नमबर ररिष्टर में किया आप लगे फिर आपका मपाईल नमबर गवं या फिर आप अपने मवाईल नम्बर को चेंज करना चाहते तो वह की यहां पर आप अपने एड्रेस को भी चरीच और सकते हैं कि डोस्तों मैं एक और को दोन Ooh तरीके से आप की सकते हैं तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आये तो अपने दोस्तों के साथ Facebook वे WhatsApp पे Twitter पे इनसे पर जरूर शेर कीजिएगा और आप मेरी चैनल पर पहली बार आए तो मैं चलों सब्सक्राइब कर लिजिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए थांक्यू फ्रे